नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया था आपको कि आपने 18600 के नीचे पुट बाय करनी है और नीचे आई मार्केट और टारगेट दिया था 18521, वो हमें मिला। और फिर यहाँ से मैंने कहा था कि कॉल बाय करनी है और उससे पहले घूम गई। चलिए खैर, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें लगभग 80 पॉइंट का प्रॉफिट जरूर हुआ। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले पहले चलते हैं USD INR पे। USD INR जैसे मैंने कहा था कि आप सेल कीजिए तो सेल करके रहिए, और सेल कहाँ तक करना है, यहाँ तक आपने। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है 82.13 जो कि 50 एम है, 82.1 ये 82.193 यहाँ पे है। तो 82.193 के आसपास आप अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए, जो आपने मेरे कहने पर ये सेल किया हुआ है। और उसके बाद आपने फिर से कॉल ये USD INR कब बाय करना है, ये या तो बाय करना है इस एरिए में 81.6 से लेके 81.7 के पास, या फिर बाय करना है 82, 82.56 के ऊपर, या इसके ऊपर आ जाए फिर बाय करना है, वरना अभी सेल साइड ही रहिए और जब तक ये 50 एम आपको मिलना चाहे। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं स्टॉक्स पर। तो सबसे पहला स्टॉक जिसका चार्ट मुझे अच्छा लगा, जिसने ब्रेकआउट दिया, वो है बालकृष्णा इंडस्ट्री, जो मैंने लेवल आपको पहले बताया भी हुआ कई बार 2161। तो उसके ऊपर फिर से सस्टेन हुआ है बालकृष्णा इंडस्ट्री, और नीचे 2127 के नीचे चार्ट बिगड़ जाएगा। ऊपर की ओर रेजिस्टेंस 2231, 2343, नीचे की ओर फिर आगे जो सपोर्ट है 2038 और 2017। बाकी बेल बाय सेल आप खुद डिसाइड कीजिए। अगला जो स्टॉक है वो है IOC। IOC भी 79.20 के ऊपर ब्रेकआउट और नीचे 77.40 जब तक है तो चार्ट स्ट्रॉन्ग है। जैसे ये टूटेगा तो नीचे की ओर चार्ट खराब हो जाएगा। ऊपर 81.40, 82.60, 83.30 और 84.70। तीसरा जो स्टॉक है वो है अबॉट इंडिया। इसने भी ब्रेकआउट दिया है 2210 के ऊपर, नीचे two one twenty one thousand seven seventy six के नीचे जाएगा तो चार्ट खराब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है 10 एम, ऊपर की ओर 22,566, थ्री सिक्सटी टू और सेवन थर्टी तक के टारगेट आपको ये वाले जो दिए हुए हैं ये रेजिस्टेंस आपको मिल सकते हैं। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं हम सी एन एक्स फिन निफ्टी पर। तो फिन निफ्टी में इसमें देखिए जैसे कि मैंने दूसरी वीडियो में बताया है कि जो इन्वायरमेंट है अब मार्केट के तरफ है, बुल साइड है। बुल साइड कैसे, एक तो पुट कॉल रेशियो काफ़ी गिर चुकी है 0.56, क्रूड 78 पर आ चुका है और जो बॉन्ड यील्ड है वो 3.5। तो अब मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन गए हैं और सिंगापुर निफ्टी भी 150 पॉइंट। अब सवाल उठता है कि हमने कौन सा गैप अप बाय करना है। तो पहले आते हैं कि अगर गैप अप खुला 18,655 के नीचे नीचे इस एरिया में, तो आपने बिल्कुल भी बाय नहीं करना। फिर वेट करनी है कि नीचे आए और इस एरिया में जैसे ही आए तो आपने अठारह तीन सौ की कॉल बाय करनी है। स्टॉप लॉस रखना है अठारह चार सौ पच्चीस का, एटीन थाउजेंड फोर ट्वेंटी फाइव। वैसे तो हमने आ, अब फ्राइडे को भी बाय किया, हमने टारगेट बुक कर लिया। अब फिर से इसी लेवल को दोबारा बाय करना है जो पहले भी मैंने बताया था। उसके बाद अगर मान लीजिए गैप अप ओपनिंग होती है इस एरिया में अठारह सात सौ के ऊपर, तब हमने खुलते ही कॉल को बाय करना है 18,600 का और नीचे जो स्टॉप लॉस रखना है वो 18,600 का ही रखना है। 18,600 की कॉल बाय करनी है और S L eighteen thousand six hundred, target eighteen thousand seven fifty nine, seven eighty six, eight thirty five और 869। क्यों? क्योंकि यहाँ पर है 50 एम और यहाँ पर है 10 एम। इसके अलावा जो पुट बाय करनी है वो बाय करनी है अगर eighteen thousand seven, eighteen thousand four twenty five टूटा तो पुट बाय करनी है। नीचे जो टारगेट मिलेगा eighteen thousand three seventy, two fifty, one forty seven, eight, eighteen thousand eighty और 18,044 तक का डिप मिल सकता है। मतलब काफ़ी भारी गिरावट आ जाएगी अगर अठारह चार सौ पच्चीस टूटा। तो ये लेवल स्टेप बाय स्टेप आपने फिर टारगेट बुक करते चलना है और इसका भी स्टॉप लॉस जो रहेगा वो भी सेम 18,500 का फिर आपने स्टॉप लॉस रखना है अगर अठारह चार सौ पच्चीस टूटा। तो ये था ऊपर और नीचे दोनों साइड का ट्रेड सेटअप फिन निफ्टी का। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।